Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर फोर्टीन है। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि किस तरीके से तेसंग ने मीडू के बर्थडे प्रेजेंट में उसे शूज़ गिफ्ट किए थे और बोला था, ये मैजिकल है, अब तुम चल सकती हो, तो चल के मेरे पास आओ। मीडू कहती है कि मेरा एक्सीडेंट हुआ है और मैं चल नहीं सकती हूँ। तेसंग कहता है कि मैंने कहा चल के मेरे पास आओ। अब मीडू से बोलती है कि मेरे साथ ये कैसे हुआ। तेसंग कहता है मैंने कहा चल के मेरे पास आओ। मगर मीडू से सवाल पूछे जा रही थी, क्या मैं मरना डिजर्व करती हूँ और बहुत कुछ। मगर तेसंग चिल्ला के बोलता है कि एक बारी में समझ में नहीं आता, मैंने कहा चल के मेरे पास आओ। तो अब मीडू भी कुछ नहीं बोल पाती, वो चल के तेसंग के पास चली जाती है। तेसंग कहता है तो क्या स्टार्टिंग से याददाश्त जाना और ना चलना ये सब कुछ तुम्हारी नौटंकी थी? तभी मीडू बोलती है कि नहीं, मुझे याद तो सब कुछ था, मगर चल मैं कुछ दिन पहले से ही पा रही हूँ। तेसंग कहता है तुम्हारी एक्टिंग में बहुत सारी कमियां थी। मीडू बोलती है मुझे पता है मैं बेवकूफ़ हूँ। तेसंग कहता है तो क्यों याददाश्त जाने की नौटंकी की? मीडू बोलती है क्योंकि तुम मुझे मारना चाहते थे, तुमने मेरी ट्यूशन फीस, मेरे डैड के हॉस्पिटल बिल्स सबकी पेमेंट की और मैं किसी और को पसंद करने लगी, तो मुझे तो मरना ही चाहिए, मैं मरना डिजर्व करती हूँ, मगर मुझे माफ़ करना कि मैं जिंदा बचाई। तेसंग पूछता है ये सारा झूठ क्यों बोला? मीडू बोलती है क्योंकि अगर मुझे याद नहीं रहता तो किसी को भी नुकसान नहीं उठाना पड़ता, मैं किसी को कुछ भी नहीं बताऊंगी, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो और अकेला छोड़ दो, मेरी फैमिली और जेही को कोई भी नुकसान मत पहुंचाना। तेसंग कहते हैं तुम्हारे पैर सही होने के बाद मैं वैसे भी तुम्हें जाने देने वाला था। मीडू कहती है कि कहाँ? तेसंग कहता है उस इंसान के पास जिससे तुम प्यार करती हो। मीडू बोलती है कि नहीं, मुझे कहीं नहीं जाना, मैं यहीं रहूंगी तुम्हारे साथ, तुम्हें प्यार करने की कोशिश करूंगी। तब तेसंग गुस्से में धक्का देके कहता है कि जाओ उस इंसान के पास जिससे तुम प्यार करती हो। मीडू कहती है फिर क्या मेरा कोई और एक्सीडेंट हो जाएगा? मैंने तुम्हें लाइक करने की कोशिश की मगर किसी और को लाइक करने लगी, क्या ये धोखा है? तेसंग कहता है तुमने मुझे कंफ्यूज किया। मीडू बोलती है मुझे माफ़ कर दो, मुझे मर जाना चाहिए था। तेसंग कहता है गलती तो मेरी है, जो मैंने सोचा कि हम साथ रह के ट्राई करेंगे तो तुम्हें मुझसे प्यार हो जाएगा, मुझे रिग्रेट है इस बात पे। मीडू कहती है मुझे माफ़ कर दो। तेसंग कहता है माफ़ तो तुम मुझे कर दो। तेसंग वहां से चला जाता है। तो वहीं दूसरी तरफ युन ने चैंगी को मिलने के लिए बुलाया था। वो चैंगी से जाकर के बोलता है कि अब मैं योंगअप के साथ मिल गया हूँ, मुझे पता है वहाँ पे मुझे इतनी इज्जत नहीं मिलेगी और मैं उसे कुछ एक्सपेक्ट भी नहीं करता हूँ, मगर जहाँ मैंने इज्जत सोची थी वहाँ मुझे इज्जत नहीं मिली। चैंगी कहता है तेरा सच में दिमाग खराब हो गया है। उसके बाद वो तेसंग से कहता है कि भाई तुम जल्दी से कंस्ट्रक्शन साइट पे आ जाओ। वो ये कहते ही फोन कट कर देता है। और तब युन बोलता है तो क्या तुम हमेशा हान तेसंग के वफादार कुत्ते बन के रहोगे? बस यही वाली बात चैंगी को बुरी लग जाती है। उसके और युन के बीच में फाइटिंग होने लगती है। इस फाइटिंग के चक्कर में चैंगी की आंख में कुछ चला जाता है और पैर फिसल के वो ऊपर से ही नीचे गिर जाता है। युन घबरा गया था कि चैंगी नीचे गिर गया है। वो भाई भाई कहता हुआ उसके पास नीचे भागता है। चैंगी की हालत बुरी थी, वो बेहोश था। इतने में वो देखता है कि तेसंग आ रहा है। तब युन छुप जाता है घबरा करके और तेसंग चैंगी को ऐसा देख करके बिल्कुल हैरान रह जाता है और बहुत ही ज्यादा घबरा जाता है।
खैर नेक्स्ट सीन में चैंगी को हॉस्पिटल में दिखाया जाता है। चैंगी की हालत क्रिटिकल थी और तेसंग उसके लिए बहुत परेशान था, क्योंकि चैंगी तो उसके सगे भाई से भी ज्यादा है उसके लिए। इधर चैंगी को संगजू का कॉल आता है जो कि तेसंग उठाता है। वो पूछती है कि चैंगी कहाँ है, तुमने फोन क्यों उठाया है? तभी तेसंग कहता है कि चैंगी अभी बात नहीं कर सकता। खैर तभी डॉक्टर आके तेसंग से बात करने लगते हैं और ये सारी बात सोंगजू सुन लेती है। उससे पता चल जाता है कि चैंगी क्रिटिकल कंडीशन में है। तो वहीं दूसरी तरफ मीडू की बर्थडे पार्टी सेलिब्रेट करने के लिए उसके सारे दोस्त और ऑफिस के दोस्त आ गए थे और उससे पूछ रहे थे कि मिस्टर हान कहाँ पे हैं। तो मीडू कहती है कि ये गिफ्ट उनकी तरफ से है, वो नहीं आएंगे। मीडू के दोस्त और उसका भाई कहने लगता है कि मिस्टर हान बहुत ही ज्यादा अच्छे हैं। और तभी मीडू को ऑफिस के एक एम्प्लॉय से ये भी पता चलता है कि तेसंग ने उसके इलाज के लिए एक बहुत ही बड़े हॉस्पिटल में बात करके रखी थी, जहाँ पे आसानी से एडमिशन मिलता ही नहीं है। ये जान के मीडू सरप्राइज होती है कि इतना कुछ होने के बाद भी तेसंग उसकी कितनी केयर करता है। तो वहीं दूसरी तरफ जय को दिखाया जाता है जो कि रॉय से बात करने के लिए उसके घर तक पहुंच गया था। रॉय कहता है मुझे ऐसे लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तभी जय बोलता है कि क्या मैं आपके डैड चेयरमैन मिस्टर जैंग के साथ इस डील को आगे कंटिन्यू कर सकता हूँ? रॉय कहता है ट्राई करके देख लो, मेरे डैड को ऐसे लोग नहीं पसंद है। तो वहीं दूसरी तरफ मीडू को एक्सीडेंट का सपना आता है और वो उठ करके खड़ी ही हो जाती है, जिससे सब लोग कहते हैं अरे वाह मीडू, तुम तो अपने पैरों पे खड़ी हो गई। अब तो वो किसी से सच छुपा ही नहीं सकती थी। दूसरी तरफ तेसंग वो चैंगी के लिए परेशान था, उसके सारे चेकअप हो रहे थे और तब उसे चैंगी की बात याद आती है कि अगर कभी मुझे कुछ हो जाए तो मेरे घर जा करके फोटो फ्रेम के पीछे से एक लेटर देख लेना, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। फिलहाल तो तेसंग बस डॉक्टर से रिक्वेस्ट कर रहा था कि प्लीज किसी भी तरीके से चैंगी को ठीक कर दीजिए। तो वहीं नेक्स्ट डे सोंगजू जा करके मिलती है योंगअप से और उससे पूछती है कि चैंगी का एक्सीडेंट हुआ है, तुम्हें पता है कि कैसे हुआ है? तब योंगअप कहता है कि हो सकता है युन ने किया हो, क्योंकि मैंने खुद ही तो ये आग लगाई थी। सोंगजू बोलती है आखिर तुम ये तेसंग के साथ क्यों कर रहे हो? योंगअप बोलता है तुम भी तो यही कर रही हो। वो उससे बोलता है कि मेरे पास तो सॉलिड रीजन है, जिस लड़की को मैं बीस सालों से चाहता हूँ वो उसे चाहती है। सोंगजू बोलती है तुम देखना मेरी कहानी की तो हैप्पी एंडिंग होगी, क्योंकि तेसंग मेरे पास आएगा। योंगअप बोलता है अगर ऐसा हुआ तो मैं शर्त लगाता हूँ कि अपने बीस साल पुराने प्यार को भूल जाऊंगा। तो वहीं युन हॉस्पिटल में घबराते हुए पहुंचता है और तेसंग उससे पूछता है कि तुझे पता है कि चैंगी क्यों गया था कंस्ट्रक्शन साइट पे? तो युन कहता है कि नहीं, मुझे तो कुछ नहीं पता है, मेरी तो उस दिन चैंगी से बात ही नहीं हुई थी। अभी तेसंग कहता है कि मैं जरा बाहर जा रहा हूँ, तुझे चैंगी का ध्यान रखना है। अब युन चैंगी के पास जब जाता है रूम में, तब चैंगी के फोन पे जेई का कॉल आ रहा था और युन फोन रिसीव करके उसे बता देता है कि चैंगी का एक्सीडेंट हो गया है, वो कंस्ट्रक्शन साइट पे गिर गया था। अब जेई तो घबरा ही जाता है ये वाली न्यूज सुन करके। अब जेई तेसंग को कॉल करके पूछता है क्या मेरे भाई को चोट लगी है? तेसंग कहता है मैंने तुम्हें कॉल किया था मगर तुम्हारा कॉल लगा नहीं था। जेई कहता है क्या ये सब कुछ आपने किया है? तेसंग कहता है नहीं, फिलहाल के लिए तुम वापस आ जाओ। तो वहीं दूसरी तरफ मीडू आज मीडू को हान तेसंग की माम के रेस्टोरेंट में ले गई थी। उनसे कहती है कि ये मेरी बेटी है और बहुत जल्द दामाद को भी लेकर के आऊंगी। तो वहीं दूसरी तरफ तेसंग जब घर पहुंचता है तो देखता है कि मीडू वापस जा रही है। अभी तो मीडू को ये भी पता चल गया था कि तेसंग उसके इलाज के लिए कितना कुछ करने वाला था। वो उसका thank you बोलती है। तेसंग ने जो कुछ भी उसके लिए किया। खैर जाने से पहले दोनों साथ में बैठ के चाय पीते हैं। तेसंग पूछता है मीडू से क्या तुमने तुम्हारी फैमिली को बता दिया कि तुम चल सकती हो? मीडू कहती है कि हाँ, मुझे माफ कर दो, मैंने जो कुछ भी किया। तेसंग कहता है तुम भी मुझे माफ़ करना। तेसंग कहता है ऐसे लगता है कि कुछ टाइम के लिए मैंने अपने होश गंवा बैठे थे, लेकिन अब वो वापस आ चुके हैं और अब सोचता हूँ तो लगता है कि क्या मैंने तुम्हें कभी प्यार किया भी था या नहीं। मीडू दोबारा से माफ़ी मांगती है। अब तेसंग मीडू को बताता है कि चैंगी का एक्सीडेंट हो गया। मीडू कहती है भला कैसे? तेसंग कहता है मुझे नहीं पता कि वो कंस्ट्रक्शन साइट पे क्यों गया था और कैसे फिसल गया। अब दोनों एक दूसरे को गुड बाय बोलते हैं। मीडू फिर से तेसंग को सॉरी और थैंक यू बोलती है। मीडू कहती है भले ही मैं तुमसे डरती थी मगर हमेशा तुम्हारे लिए बुरा फील करती थी, मैं यही हान तेसंग के लिए फील करती थी। तेसंग कहता है मिटा दो मुझे अपनी यादों से। उसके बाद मीडू वहाँ से चली जाती है। तेसंग अपनी विंडो से ही उसे जाते हुए देख रहा था और मीडू रोते हुए चली गई थी वहाँ से। खैर आगे मीडू उसके घर पहुंचती है और उसके डैड बहुत ज्यादा खुश होते हैं मीडू को उसके पैरों पे खड़ा देख करके। खैर इनकी खुशी थोड़ी देर की थी क्योंकि वहाँ पे इनके नए लैंडलॉर्ड का आदमी आकर के कहता है कि आपको एक महीने के अंदर ये दुकान और मकान खाली करना पड़ेगा। ये लोग तो बहुत ही ज्यादा हैरान हो जाते हैं और परेशान भी हो जाते हैं और ये कोई और नहीं सॉन्ग का ही आदमी था। तो वहीं दूसरी तरफ फाइनली तेसंग हिम्मत करके चैंगी के घर चला जाता है। वहाँ जा करके वो उस फोटो फ्रेम में से उस लेटर को निकाल करके पढ़ता है जिसमें लिखा था कि मैंने जेई की जिंदगी बदल दी, जेई मेरा भाई नहीं है। ये पढ़ के तेसंग हैरान होता है। तो अब पूरी स्टोरी पता चलती है। चैंगी ने लिखा था कि जब मैं छह साल का था तो मेरी माँ के गुजरने के बाद मेरी दादी एक छोटे से बच्चे को घर ले आई। मुझे लगा ये मेरी माँ ने स्वर्ग से मेरे लिए भेजा है, मगर बाद में मुझे पता चला कि मेरी दादी जिनके यहाँ पे काम करती थी ये उस घर की एक लौती बेटी का बेटा था जिसने एक गरीब इंसान से प्यार किया था और उसकी फैमिली ने इस बच्चे को एक्सेप्ट नहीं किया था। मेरी दादी माँ से कहा था कि इसे ऑर्फनेज में डाल दें। उस दिन जेई को बुखार था, इसलिए दादी माँ ने कहा कि कुछ दिन इसे अपने पास रखते हैं, मगर जेई हमारी फैमिली का हिस्सा बन गया और हम उसे कभी अपने से दूर नहीं कर पाए। मगर जब मैं बीस साल का था तब जेई के डैड जो अब एक बहुत ही बड़े आदमी बन चुके थे, मिस्टर जैंग जी म्यून, वो मेरे पास आए मालूम करने के लिए और मैं अपने भाई को अपने से दूर जाने नहीं दे सकता था, इसीलिए मैंने उन्हें नहीं बताया कि जेई मेरे साथ था और ना ही जेई को ये राज पता है। इसीलिए मैं चाहता था कि जेई पढ़ लिख करके बड़ा इंसान बने, जो वो उसके असली पिता के साथ रह करके बनता, ताकि एक दिन मैं उसे उसकी जिंदगी का इतना बड़ा सच बता पाता। भाई माफ कर देना जेई को उसकी गलतियों के लिए। तेसंग ये पढ़ के इमोशनल हो गया था। तो वहीं दूसरी तरफ जेई भागा भागा हॉस्पिटल पहुंचता है उसके भाई से मिलने के लिए और चैंगी के पास जाकर के कहता है कि भैया ये क्या हो गया तुम्हें, अब तुम अपनी आंखें खोलो क्योंकि तुम्हारा भाई आ गया है। तभी पीछे से तेसंग भी वहां पे पहुंच जाता है और जेई से बोलता है कि तुम आ गए। तब जेई उससे कहता है कि तुमने किया ये मेरे भाई के साथ, आखिर तुमने ऐसा क्यों किया? पहले तुमने मेरे भाई से मीडू को मरवाने की कोशिश की और अब मेरे भाई के साथ ये सब कुछ, मैं सच में तुम्हें मार दूंगा, भले ही मेरा भाई मना भी करे लेकिन मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाला हूँ। खैर जेई को रूम से बाहर निकाला जाता है और तेसंग वो तो खुद ही बहुत बड़े सदमे में था। वो चैंगी से बोलता है कि आखिर कैसे कैसे मैं जेई को ये सब कुछ बताऊं, तूने ऐसा क्यों किया? वहीं दूसरी तरफ मीडू परेशान बैठी थी, तब उसकी दोस्त उससे बोलती है क्या तेरे और मिस्टर हान के बीच में सब कुछ खत्म हो गया है? मीडू कहती है कि हाँ। उसकी दोस्त बोलती है मुझे बुरा लग रहा है मिस्टर हान के लिए, वो सच में तुझे बहुत लाइक करते थे। तब मीडू कहती है मगर मैं उनके काबिल नहीं थी, हमारे पास कोई और चॉइस ही नहीं थी। तो वहीं दूसरी तरफ तेसंग को जे के उस लेटर से उसकी मॉम का एड्रेस भी पता चल गया था, इसीलिए वो उनकी शॉप पे तो जाता है मगर उनकी तरफ पीट करके बैठ गया था। वहाँ वो उसकी माँ से नहीं मिलता मगर उनके हाथ का खाना इमोशनली खा के वहाँ काफी सारे पैसे रख के चला जाता है। तेसंग की वहाँ पहचान गई थी ये तेसंग है। उसके जाने के बाद वो बहुत ज्यादा रोने लगती है। तो वहीं सोंगजू हॉस्पिटल जाती है चैंगी और जेई से मिलने के लिए। जेई उससे बोलता है कि ये सब कुछ हान तेसंग ने किया है। तब सोंगजू बोलती है बच्चे अपनी आंखें खोलो, भला तेसंग चैंगी के साथ ऐसा क्यों करेगा। वो उससे बोलती है कि एक लड़की के चक्कर में तेसंग से लड़ना छोड़ दो। खैर सोंगजू तो खुद आग लगाने के बाद फायर ब्रिगेड का काम करने लगी है। फिलहाल वो जेई को तेमिन के बचपन की फोटो देती है और उससे पूछती है तो बताओ क्या रॉय चैंग ही तेमिन है। जे कहते हैं अगर रॉय चैंग तेमिन है तो उसे अपने भाई का नाम तो याद ही होता। तब सोंगजू कहती है कि कुछ जख्म इतने गहरे होते हैं कि यादें भुला दी जाती हैं। जे कहते हैं तुम मिस्टर हान को खुद क्यों नहीं बताती हो कि रॉय चैंग उनका भाई तेमिन हो सकता है। सोंगजू कहती है वही तो मेरे हुक्म का इक्का है जो कि तेसंग को मेरे पास लाएगा, ऐसे कैसे खोल दूं। खैर वो जेई से कहती है तुम घर जाकर के ही चेंज कर लो। जब जेई घर पहुंचता है तब उसे सोफे पे तेसंग का फोन मिलता है जिसपे मीडू का कॉल आ रहा था। वो फोन उठा देता है बिना कुछ भी बोले। मीडू दूसरी साइड से बोलने लगती है बिना ये जाने कि फोन की दूसरी तरफ जेई है। वो कहती है कि मुझे माफ कर दो, सब कुछ इस तरीके से खत्म हुआ, मगर मैं तुम्हारी शुक्रगुजार हूँ जो कुछ भी आज तक तुमने मेरे लिए किया, और मैं ये मानती हूँ कि मैं तुम्हारे काबिल नहीं थी, और अब मुझे लगता है कि तुम जेई के भाई के गुनहगार नहीं हो। जेई ये सब कुछ सुन रहा था। वो फोन कट कर देता है। वो हैरान हो गया था मीडू के मुंह से ये सब कुछ सुन के। अगले दिन जे गुस्से में जाता है तेसंग के पास उसका फोन वापस करने के लिए और पूछता है ये मेरे घर में ही क्या कर रहा था। तेसंग उससे कहता है कि चैंगी ने मेरे लिए एक लेटर छोड़ा था, मैं वही पढ़ने के लिए गया था। जे कहता है तो बताओ क्या था उस लेटर के अंदर। तब तेसंग कहता है कि वो तुम चैंगी से खुद पूछ लेना जब वो उठे, या फिर खुद वो लेटर पढ़ लो। जे कहता है कहाँ है वो लेटर, मुझे अभी देखना है। तेसंग कहता है वो मेरे पास नहीं है। जे जिद पे अड़ गया था, मुझे अभी वो लेटर चाहिए। तब तेसंग कहता है कि अभी नहीं, मैंने कहा बाद में पढ़ लेना, और जब तुम उस लेटर को पढ़ोगे तब समझ जाओगे कि क्यों मैं मना कर रहा था कि अभी उसे मत पढ़ो। जे की गाड़ी घूम फिर करके वहीं आ जाती है। क्या आपने मेरे भाई से कहा था मीडू को मारने के लिए? तेसंग बात बदल के कहता है क्या तुम इन्वेस्टमेंट के लिए चेयरमैन जैंग जी म्यून से मिले, तुम्हें मिलना चाहिए। जे कहता है पहले मीडू का एक्सीडेंट और उसके बाद मेरे भाई का एक्सीडेंट, और अभी भी आपको इन्वेस्टमेंट की पड़ी है। तेसंग कहता है मीडू पूरे तरीके से ठीक हो चुकी है, मेरे और उसके बीच में सब कुछ खत्म हो चुका है, तो तुम उसके पास जा सकते हो। तब जे कहता है आपकी बदौलत मैं उस इंसान का भाई हूँ जिसने मीडू को मारने की कोशिश की। तेसंग उससे बोलता है अगर इतना ही गुस्सा है तो मार लो मुझे, जान से मार दो। जे गुस्से में उसे ओके बोल के वहां से चला जाता है। तो वहीं दूसरी तरफ मीडू के पास वही बच्चा आता है जो कि हान तेसंग की मॉम के यहाँ पे काम करता है। ये मीजुन का दोस्त है। मीडू से कहता है दीदी मुझे आपको बताना है मिस्टर हान को उनकी मॉम मिल गई है। तभी अंदर से आंटी निकल के आती है और कहती है मुझे बताओ कहाँ मिली उसकी मॉम। तभी ये बच्चा डीडोल बताता है मिस्टर हान आंटी की शॉप पे आए थे, आंटी उनकी माँ है। उनके जाने के बाद वो काफ़ी रो के बता रही थी कि 20 साल पहले उन्होंने अपने बेटे को छोड़ दिया था। वो अपने बेटे के पास दोबारा वापस नहीं गई क्योंकि उन्होंने उन्हें बहुत जख्म दिए थे। मीडू को तेसंग के बारे में जान करके बुरा लगने लगता है। तो वहीं तेसंग अब वो जई के लिए मिस्टर जैंग जी म्यून और उनके बेटे रॉय चैंग की जानकारी निकलवाने लगता है। खैर यहाँ पे उसे पता चलता है कि युन ने कुछ घपलेबाजी की थी जिसके चक्कर में उसका चैंगी के साथ झगड़ा भी हुआ था।
खैर वो जाकर के यून से पूछता है कि आखिर ये मुझे क्या सुनने को मिल रहा है, मगर यून तो अभी भी कुछ भी कबूल नहीं करता है तेसंग के सामने। वहीं जेई अपने भाई से बोल रहा था, भाई उठ जाओ वरना मुझे नहीं पता कि मैं क्या करूंगा, इसलिए प्लीज जल्दी उठ जाओ। तो वहीं मीडू के एक्सीडेंट केस में पुलिस ढूंढते हुए चैंगी की गाड़ी तक पहुंच गई थी। खैर इधर तेसंग जब घर पहुंचता है तो घर फिर से अकेला था और यहाँ पे उसे मीडू की याद आ रही थी। तो वहीं दूसरी तरफ मीडू तेसंग के साथ इतना कुछ करने के बाद अब वो तेसंग के बारे में ही सोचे जा रही थी और उसे तेसंग के साथ बिताई हुई यादें आ रही थी। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन तो यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।